हेलो गाइस, स्वागत है आपका मनीषा commerce classes में। आज हम Purchase book के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। लास्ट video में हमने अदर Sibsidiary books के बारे में डिस्कस किया। अगर आपने वो video नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां पे जाके चेक कर सकते हैं। video को अच्छे से समझने के लिए प्लीज़ video को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए देखते हैं Purchase book के बारे में। ये मैंने परफॉर्मा ड्रॉ कर लिया है Purchase book का। Purchase book के परफॉर्मे में क्या है, सबसे पहले डेट कॉलम आ जाएगा, ठीक है, फिर पर्टिकुलर्स कॉलम, फिर इनवॉइस नंबर, ठीक है, इनवॉइस मतलब बिल नंबर, फिर एलएफ, फिर details column, then amount column. इसमें जनरल एंट्रीज ही होती हैं। देखिए हमें सम दिया हुआ है, enter the following transactions into Purchase book of Messrs Chawla 2009 February 1st, purchase from Brown and Company on credit 5 pencils at the rate rupees 10 per pencil, ठीक है, and 1 dozen register at the rate rupees 24 per register. हम इनको कैसे रिकॉर्ड करेंगे, देखिए जो मिसेस मैसर्स चावला है, ठीक है, उसकी बुक में रिकॉर्ड करना है, ठीक है, तो हम डेट लिख देंगे यहाँ पे 2009 फेब 1, ठीक है। क्या कहा है उसने, purchase from Brown and Company on credit. Brown and Company से हमने परचेज किया है तो हम, हम यहाँ पे लिखेंगे ब्राउन एंड कंपनी, ठीक है, ब्राउन एंड कंपनी जिससे हमने परचेज किया है, ठीक है। क्या परचेज किया, five pencils, five pencils at the rate 10 per pencil. Simple ऐसे ही रिकॉर्ड कर लेंगे जैसा कि हमें सम में दिया हुआ है, ठीक है। तो कितने की होगी, 5 पेंसिल है, 10 रुपीज की एक पेंसिल है, तो कितने की होगी, 50 रुपीज की होगी। नेक्स्ट उसने क्या बोला है, 1 डजन रजिस्टर, ठीक है, एक दर्जन रजिस्टर खरीदे हैं उसने और 24 रुपए का एक रजिस्टर है, ठीक है। 1 dozen register at the rate 24 per register, ठीक है। मतलब क्या हो गया, 1 डजन रजिस्टर है, 24 रुपए का एक रजिस्टर है, तो कितना हो गया, 12 को 24 से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आ जाएगा हमारे पास, 12 को 24 से मल्टीप्लाई करके 288, मतलब टोटल कितना हो गया ये, हमने ब्राउन एंड कंपनी से टोटल कितने का सामान खरीदा है, 338 का, ठीक है। और उसने उसके बाद क्या बोला हुआ है, less trade discount at the rate 10%, ठीक है, trade discount माइनस कर देंगे हम इसमें से, Less trade discount at the rate ten percent, ठीक है। थ्री थर्टी एट पे डिस्काउंट कितना आ जाएगा? Thirty three point eight rupees, ठीक है। तो फाइनल अमाउंट हमारी क्या आ जाएगी? थ्री थर्टी एट में से thirty three point eight minus कर देंगे हम, हमारे पास आ जाएगा three hundred four point twelve rupees. Clear है फर्स्ट एंट्री। नेक्स्ट है हमारी फेब सेकंड की एंट्री। फेब सेकंड को क्या दिया हुआ है? Purchase for cash from the stationery mart. अब देखिए जो हमारी Purchase book है, अदर Sibsidiary books, मैंने आपको बताया था कि इसमें कैश से रिलेटेड एंट्रीज नहीं डालेंगे, क्योंकि जो कैश से रिलेटेड एंट्रीज होती हैं वो हम कैश बुक में रिकॉर्ड करते हैं। तो मतलब जो फेब सेकंड की एंट्री है वो हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे। नेक्स्ट है हमारी फेब थर्ड की एंट्री, ठीक है। फेब थर्ड को क्या है? Purchase typewriter for office use from Messrs Ram. अब उसने क्या बोला, टाइपराइटर खरीदा है हमने ऑफिस यूज के लिए। ऑफिस यूज के लिए खरीदा तो इट मीन्स ये हमारी गुड्स तो है नहीं, ठीक है, ये हमारा एसेट है। हम सिर्फ Purchase book में परचेज से रिलेटेड यानी कि सिर्फ गुड्स से रिलेटेड एंट्रीज पास करते हैं जो हमने ट्रेड करनी होती है। ये हमारा आ गया एसेट, तो हम एसेट से रिलेटेड एंट्री भी पास नहीं करेंगे। यानी कि ध्यान में रखना है जो Purchase book होती है, ठीक है, उसमें हम कैश से रिलेटेड एंट्री पास नहीं करते और एसेट से रिलेटेड एंट्री पास नहीं करते। हम जस्ट जो गुड्स क्रेडिट पे परचेज की हुई है सिर्फ उन पर एंट्री पास करते हैं। तो फेब फोर्थ की एंट्री देख लेते हैं। फेब फोर्थ की एंट्री क्या है? Purchase on credit from the paper company. The paper company से हमने क्रेडिट पर गुड्स परचेज किए हैं। क्या है? Five reams of white paper at the rate rupees ten पर रिम, ठीक है। फाइव पेपर, फाइव रिम्स हमने परचेज किए हैं व्हाइट पेपर के, दस रुपए का एक रिम है। उसके बाद हमने दस रिम रूल्ड पेपर के परचेज किए हैं और पंद्रह रुपए का एक रिम है। इसकी एंट्री पास कर लेते हैं हम, ठीक है। फेब फोर्थ को किससे परचेज किया है हमने? The paper company. The paper company से परचेज किया हमने। क्या परचेज किया है? Five reams of white paper at the rate ten पर रिम। मतलब कितना का हो गया? फाइव रिम्स हैं, टेन का एक, टोटल कितना का हो गया? फिफ्टी रुपीज का। डिटेल कॉलम में लिख लेंगे फिफ्टी रुपीज। उसके बाद उसने कहा है कि टेन रिम्स हमने परचेज किए रूल्ड पेपर के, ten reams of ruled paper at the rate rupees fifteen पर रिम। ये पंद्रह रुपए का एक रिम है, ठीक है। मतलब कितना अगर टेन को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन फिफ्टी, यानी कि टोटल हमने उससे टू हंड्रेड रुपीज की परचेज की है। उसके बाद उसने क्या बोला है? Less trade discount at the rate ten percent. दस परसेंट हमें trade discount मिल रहा है, ठीक है। तो trade discount हम लेस कर देंगे, लेस Trade discount at the rate ten percent. ठीक है, टू हंड्रेड का टेन परसेंट कितना आ जाएगा? ट्वेंटी। ट्वेंटी रुपीज हम trade discount माइनस कर देंगे तो फाइनल अमाउंट हमारी कितनी आ गई? वन एट्टी रुपीज। क्लियर है आप सबको इतना? ठीक है, उसके बाद बस कुछ नहीं है, सिंपल है, टोटल कर देंगे। थ्री हंड्रेड फोर पॉइंट ट्वेल्व को वन एट्टी से ऐड कर देंगे तो टोटल हमारा आ जाएगा four eighty four point twelve rupees और यहाँ पे लिख देंगे हम टोटल। बस सिंपल इतनी है हमारी Purchase book.